सो welcome back everyone, स्वागत है आपका एक नई वीडियो में। आज की वीडियो में हम एक ऐसे प्रोडक्ट के बारे में डिस्कस करेंगे जो कि मच टॉक्ड अबाउट है, लोग उसे काफ़ी पसंद करते हैं। और देखो भाई, शॉप पे हम बैठते हैं, हमारा खुद का भी मन कर जाता है। जैसे आप शॉप पे बैठो, एक प्रोडक्ट बिकता ही जा रहा है, बिकता ही जा रहा है, बिकता ही जा रहा है, तो लगता है ना भाई ऐसा क्या खास है, ट्राई करके देखें। ऐसा ही प्रोडक्ट खुद ट्राई करा हमने। आप हम जिस प्रोडक्ट के बारे में बात कर रहे हैं वो Cetaphil का जेंटल क्लेंजर। कुछ ऐसी पैकेजिंग में ये आता है। ये एक मच टॉक्ड अबाउट प्रोडक्ट है, मतलब लोग Facewash के लिए इसको काफ़ी पसंद करते हैं। तो मैंने भी सोचा इसको ट्राई दिया जाए। मेरे को टोटल तीन दिन हो गए हैं इसको यूज़ करते हुए, तो टोटल पाँच बार लगभग यूज़ कर चुका हूँ। तो अब एक सही टाइम है जब मैं इसको रिव्यू कर सकता हूँ और आप लोगों को बता सकता हूँ कि क्या प्रोज हैं और क्या कॉन्स हैं इसके, क्या चीज़ें आपको पसंद आने वाली है, क्या बिल्कुल नहीं पसंद आने वाली। आज की वीडियो में हम Cetaphil के जेंटल क्लेंजर के बारे में रिव्यू करेंगे और आपको डिटेल में बताएंगे Cetaphil के बारे में। बता देते हैं जो Cetaphil खुद बताता है, जैसे कि ये नॉन कोमेडोजेनिक है, हाइपो एलर्जेनिक है, ये किसी को एलर्जी नहीं कर सकता, आपकी आइज़ को बिल्कुल इरिटेट नहीं करेगा, चाहे आप इसके आइज़ में आपके लग भी जाए ये बिल्कुल इरिटेट नहीं करता। इसके अलावा आपके पोर्स को क्लॉग नहीं करता और ये बिल्कुल सोप फ्री है। बेसिकली कहा जाए sensitive skin के लिए तो ये जादू की तरह काम करेगा। अगर आपको कोई प्रोडक्ट सूट नहीं करता, ये एक मस्ट ट्राई प्रोडक्ट है, आप यूज़ करोगे और ये आपको बहुत परफेक्टली सूट करेगा। मैं अपना रिव्यू भी आपको दूंगा, कुछ कस्टमर रिव्यूज़ आपको देखते हैं जो हम यूज़ करके गए हैं। जैसे कई हमारे कस्टमर्स ऐसे होते हैं जो कोई भी Facewash से सेटिस्फाई नहीं हो पाते, जैसे एक्स्ट्रा ड्राई स्किन है, उनका ये कहना है हम कोई भी Facewash यूज़ करते हैं स्किन में खिंचाव सा आ जाता है, तो इस Facewash में आपको वो बिल्कुल दिक्कत नहीं आएगी। ये क्रीमी Facewash है, ये आपकी स्किन पे मॉइस्चर रिटेन करेगा और प्रॉपर क्लेंजिंग भी करेगा। इसको यूज़ करने के भी कई तरीके होते हैं, हम सारे तरीके भी बताएंगे और आपको मेरा रिव्यू भी बताऊंगा। आपको टोटल इसको तीन ढंग से यूज़ कर सकते हो आप। सबसे पहले एक मेकअप रिमूवर, आपका अगर लाइट मेकअप है, वाटर प्रूफ मेकअप की बात नहीं कर रहे, लाइट मेकअप आप अगर कॉटन वूल पैड पे लें, इसको मसाज करके करेंगे, आपके प्रॉपरली रिमूव कर देगा और आइज़ पे बिल्कुल स्टिंग नहीं करेगा, इरिटेट नहीं करेगा। सेकंड, आप इसको एज अ Facewash की तरह यूज़ कर सकते हैं। फेस को थोड़ा सा वेट किया, वाटर से मसाज करके रिंस कर दिया, बहुत अच्छे से क्लेंस करेगा। थर्ड और फाइनल वे इसको यूज़ करने का है, आपने पानी नहीं लेना, जैसे क्लेंजर यूज़ करते हो पूरे फेस पे एक लेयर लगाई इसकी, एंड then आपने इसको मसाज कर कर जो एक्स्ट्रा बच रहा है उसको आप कॉटन वूल पैड से वाइप कर सकते हो। ये एक बहुत बढ़िया तरीका है ड्राई स्किन के लिए। ड्राई स्किन पे मॉइस्चर भी रिटेन्ड रहेगा और बहुत अच्छी क्लिनजिंग होगी। आपके फेस से एक्सेस पॉल्यूटेंट या फिर जो डेड स्किन होती है वो प्रॉपरली रिमूव हो जाएगी। तो कुछ बात हो गई Cetaphil क्या बताता है अपने प्रोडक्ट के बारे में। अब बात करते हैं मेरा रिव्यू। जैसे कि मैंने आपको बताया, मेरे को तीन दिन हो गए हैं इसको यूज़ करते हुए। इनिशियल चीज़ की बात करूँ तो भाई मेरे को बिल्कुल भी पसंद नहीं आया। मैंने जैसे ही अप्लाई करा, मेरे I was like कि लोग क्यों खरीदते हैं भाई ऐसा प्रोडक्ट। बट जैसे जैसे वो थोड़ा जैसे जब मैंने वाइप ऑफ करा तो मुझे पता लग गया फेस एकदम सॉफ्ट कर देता है आपका। एक चीज़ मैं आपको बता दूं, मेरी स्किन ऑयली है, जैसे कि आपको बताया मैंने ये face wash more for dry and sensitive skin है, बट ये मेरे फेस को भी परफेक्टली सूट करा। मेरे फेस से इसने एक्सेस ऑयल हटा दिया और स्किन को बिल्कुल ड्राई नहीं किया, स्किन बल्कि इसने सॉफ्ट कर दी। एक जो होता है एक्सेस मॉइस्चर वो हट गया, बट स्किन में नेचुरल मॉइस्चर मेंटेन्ड भी रहा। तो ये Facewash मुझे भी पर्सनली बहुत पसंद आया। अगर आपकी स्किन ऑयली है आप तब भी इसको ट्राई कर सकते हो, बट ड्राई और sensitive skin के लिए तो ये मैजिक की तरह काम करेगा ही करेगा। इसका टेक्सचर बहुत ही क्रीमी है। आप अगर इसको देखोगे आपको लगेगा जैसा आप एक लोशन लिया हुआ है आपने। आप जब इसको लगाएंगे बहुत कम फोम बनेगा, ये बात आपको पता होनी चाहिए। पर ये क्लिनजिंग बहुत बढ़िया ढंग से करता है, चाहे आप वाटर के साथ यूज़ करें या बिना वाटर के साथ यूज़ करें। अगर हम इसके कुछ साइड मतलब उसकी कॉन्स की बात करें तो सबसे पहला इसका कॉन है, ये प्रॉपर क्लिनजिंग कई बार नहीं कर पाता। मैं पर्सनली अगर बहुत ज़्यादा सन से आया हूँ या बहुत ज़्यादा पॉल्यूशन से आया हूँ तो मैं ये बिल्कुल पसंद नहीं करूँगा। जैसे कि मैंने बताया इसमें फोम बहुत कम बनता है तो कई बार क्लिनजिंग प्रॉपर नहीं हो पाती, बट डेली वेयर के लिए this is perfect, specially for sensitive this is a amazing product. आपकी स्किन को ये बिल्कुल एलर्जी नहीं कर सकता, आपके फेस पे पीएच लेवल बैलेंस रखेगा और जैसे कि मैंने बताया ये हाइपो एलर्जेनिक है, ये किसी के फेस पे कोई एलर्जी नहीं कर सकता, ये Cetaphil की खास बात है। तो अगर आपकी ऑयली स्किन है तो भी आप ट्राई दे सकते हैं, ड्राई स्किन है तो भी ट्राई दे सकते हैं, आपको ये हर हालत में पसंद आएगा। बट जैसे कि मैंने आपको बताया, जब आपको डीप क्लिनजिंग की ज़रूरत होती है तब आपको एक सोप वाला Facewash ही चाहिए होता है, और जैसे कि Cetaphil सोप फ्री है तो कई बार डीप क्लिनजिंग नहीं कर पाता। Cetaphil का ये प्रोडक्ट आपको कई सारे sizes में मिल जाएगा, स्टार्टिंग फ्रॉम 125 ml। अगर आप ट्राई करना चाहते हैं तो ये परफेक्ट साइज़ है। बाकी ये 250 ml में भी आता है, 500 ml में भी आता है, 1000 ml में भी आता है। जैसे जैसे वेट बढ़ता जाएगा ये आपको अफोर्डेबल होता जाएगा। सारे प्राइसिंग की डिटेल्स आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेगी, ऑर्डर की सारी डिटेल्स भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। हमारे स्टोर का गूगल मैप्स का लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अगर आप हमारा स्टोर विजिट करना चाहें तो भी मोस्ट वेलकम है। आप हमारी वाइड वैरायटी देख सकते हैं Cetaphil के अलावा भी। अगर हमारी वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कर सकते हैं और चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। Until next time, this is your Rohit Sachdeva. Good.